software engineering में आज का हमारा टॉपिक है coding and testing. इस वीडियो में हम बात करेंगे coding के बारे में कि coding क्या होता है, software engineering में coding का रोल क्या है, ठीक है। आने वाले वीडियो में फिर हम टेस्टिंग के बारे में भी आपको बताएंगे। तो चलिए शुरू करते हैं coding के बारे में, software engineering में इसे क्या कहते हैं और इसका यूज़ कहाँ है, ठीक है। Coding is an essential part of software engineering to develop a dynamic and reliable software. Coding एक बहुत ही इंपॉर्टेंट फेज़ होता है software engineering का। अगर आप कोई भी डायनेमिक या फिर रिलायबल सॉफ्टवेयर बना रहे हैं तो आपको coding ज़रूर यूज़ करना है, ठीक है। बिना coding के कोई भी सॉफ्टवेयर बन ही नहीं सकता, ठीक। तो आपको समझ में आ गया होगा coding का क्या रोल है software engineering में। सेकेंड पॉइंट क्या है, by using coding we can transform the design of a system into a programming language. आपने जो भी डिज़ाइन तैयार करके रखा हुआ है coding के थ्रू ही आप उसे क्या कर सकते हैं, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज यूज़ करके उसे रियल में इम्प्लीमेंट कर सकते हैं, ठीक है। थर्ड पॉइंट क्या है, we should implement a well defined standard for coding known as coding standard. और हमें coding को उसके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग डिफाइन करना चाहिए, उसके स्टैंडर्ड के अकॉर्डिंग हमें coding करनी चाहिए, उसी को हम बोलते हैं coding standard, ठीक है। तो अभी ये coding standard अगर हम फॉलो करते हैं तो हमें क्या एडवांटेज मिलेगा, यहाँ पे देखिए, by using coding standards our code will be easily understandable, easy debugging, error free and we can extend it according to our requirement. अगर आप coding standard फॉलो करते हैं, ठीक है, तो आपका कोड काफ़ी आसान होगा समझने के लिए, आप एरर बहुत ही जल्दी पकड़ सकते हैं, एरर फ्री हो सकता है आपका कोड। साथ ही साथ आप अपने रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग उसको एक्सटेंड भी कर सकते हैं, घटा या फिर बढ़ा भी सकते हैं। तो ये सब काम आप तभी कर सकते हैं जब आप coding standard फॉलो करेंगे। और coding standard क्या होता है, यहाँ पे हमने आपको बता ही दिया, implement a well defined standard for coding. Coding के लिए जो वेल डिफाइंड स्टैंडर्ड डिफाइन किया गया उसी के अकॉर्डिंग आप इम्प्लीमेंट करें सॉफ्टवेयर को, उसी को बोलते हैं coding standard. अब अगला पॉइंट क्या है, the coding standard guidelines are the rules how to write the code so the overall coding becomes understandable. ये जो coding standard ना, ये जो गाइडलाइंस है, इसको रूल्स बोलते हैं, ठीक है। और इसी रूल्स को अगर आप फॉलो करेंगे तो आपको पता चलेगा कि आपको कोड कैसे करना है, कैसे कोड करेंगे कि आपका जो पूरा का पूरा कोड है वो अंडरस्टैंडेबल रहे, ठीक है। यहाँ पे कुछ पॉइंट आपको याद रखनी है software engineering में जब आप coding करेंगे कोई भी सॉफ्टवेयर को डेवलप करने के लिए। The following steps describe the representation of coding standard. पहला होता है less use of global variable. Global variable का जितना कम हो सके यूज़ करिए। ग्लोबल वेरिएबल का यूज़ आप तभी करेंगे, मान लीजिए आपका ये एक सॉफ्टवेयर है, इसमें ना दो मॉड्यूल है। अगर दोनों मॉड्यूल में आप सेम चीज़ को कर रहे हैं, सेम काम कर रहे हैं और इसके लिए आपको सेम वेरिएबल की रिक्वायरमेंट है, तब आप यूज़ करेंगे ग्लोबल वेरिएबल, ठीक है। और अगर मान लीजिए इसके लिए आप अलग काम कर रहे हैं, इसके लिए अलग कर रहे हैं, तो तब आप ग्लोबल वेरिएबल यूज़ मत करिए, तब आप लोकल वेरिएबल के लिए जा सकते हैं। तो ग्लोबल वेरिएबल का कम से कम यूज़ करिए, जहाँ रिक्वायरमेंट आए वहीं करिए, नहीं तो मत करिए। सेकेंड क्या होता है, एक्सेप्शन हैंडलिंग का मैकेनिज्म आप यूज़ करिए। क्यों? मान लीजिए यहाँ पे डिवाइड का कोड लिखा हुआ है, हमने टेन डिवाइड ज़ीरो लिखा, तो जैसे हम किसी भी नंबर को ज़ीरो से डिवाइड करते हैं एक्सेप्शन आता है। तो अगर हम एक्सेप्शन हैंडलिंग मैकेनिज्म यूज़ करके उस एक्सेप्शन को हैंडल नहीं करेंगे तो हमारा जो भी सॉफ्टवेयर हमने बनाया है, जैसे ही हम नंबर को ज़ीरो से डिवाइड कर देंगे एक्सेप्शन आएगा और हमारा सॉफ्टवेयर वहीं पर ब्रेक कर जाएगा, मतलब वहीं पर वो रुक जाएगा, स्टक हो जाएगा। इसीलिए हमें क्या करना है, उसे एक्सेप्शन से बचाना है। अगर हम एक्सेप्शन को हैंडल करेंगे तो ज़ीरो से डिवाइड करने के बावजूद भी हमारा सॉफ्टवेयर चलता रहेगा, ठीक है, और हमें बताएगा कि एक्सेप्शन आया है, क्यों आया है। तो ये दो स्टैंडर्ड होते हैं coding के, अगर आप फॉलो करेंगे तो आप क्या कर सकते हैं, अपने सॉफ्टवेयर में अच्छे से काम कर सकते हैं। रूल नंबर थर्ड क्या है, naming convention for global variables, local variables and constant. आपको पता है अलग-अलग तरह का वेरिएबल होता है, तो हर वेरिएबल के लिए आप अलग-अलग तरीके का नेम यूज़ करिए। जैसे कांस्टेंट वेरिएबल को आप कैपिटल से लिखिए, ग्लोबल वेरिएबल को आप कैमल केस लेटर में लिखिए, लोकल वेरिएबल को आप अलग से दिखाइए। तो इससे क्या पता चलेगा कि कोई भी देखेगा आपके कोड को तो वो समझ जाएगा कि कैपिटल वाला वेरिएबल उसको कहीं भी दिखेगा तो वो अपने आप जान जाएगा कि वो कांस्टेंट वेरिएबल है, ठीक है, आपको बताना नहीं पड़ेगा। फोर्थ नंबर पे क्या है rule, use of comments. Comment आप यूज़ करिए अपने हर एक मॉड्यूल में, जो भी आप कोड लिख रहे हैं उसके लिए कमेंट यूज़ करिए, ताकि कोई भी आपके कोड को देखे तो आपको समझाना ना पड़े, वो कमेंट पढ़ के ही समझ जाए। नंबर फिफ्थ क्या है, a particular module should contain maximum one से ट्वेंटी लाइन ऑफ कोड, ठीक है। अगर वन से ट्वेंटी लाइन ऑफ कोड है तभी आप एक मॉड्यूल में उसको लिखिए, अगर उससे ज़्यादा होता है तो वो अलग मॉड्यूल एक बना लीजिए, ठीक है। ये नहीं कि सौ लाइन का कोड एक मॉड्यूल में ही लिख दें, बहुत कॉम्प्लिकेटेड हो जाएगा समझना। अगला पॉइंट है, don't use such type of coding that is very clever और डिफिकल्ट टू अंडरस्टैंड। उस तरह का कोड मत लिख दीजिए जिसे समझना काफ़ी मुश्किल हो। ऐसा नहीं कि आपने नेट में कुछ कोड देखा जो आपके रिक्वायरमेंट के अकॉर्डिंग है और आपको खुद समझ में नहीं आ रहा, लेकिन आप अपने प्रोजेक्ट में उसको यूज़ कर रहे हैं। इस तरह का कोड मत यूज़ करिए, मत लिखिए, क्योंकि वो आपके लिए भी और आपके क्लाइंट के लिए, दोनों के लिए डिफ़िकल्ट है समझना। अगला पॉइंट है, don't use same identifier for multiple purposes. अलग अलग काम के लिए सेम आइडेंटिफायर का यूज़ मत करिए, ठीक है। मतलब सेम वेरिएबल या फिर सेम मेथड का यूज़ आप हर जगह मत करिए, हर काम के लिए अलग अलग बना लीजिए।
अगला पॉइंट है don't use short form of the name of variable and methods. कोई भी अगर आप वेरिएबल बना रहे हैं तो उसका शॉर्ट फॉर्म यूज़ मत करिए, ठीक है। और कोई मेथड बना रहे हैं तो उसका भी शॉर्ट नेम यूज़ मत करिए। मान लीजिए हम कोई भी मॉड्यूल के अंदर ए प्लस बी का कोड लिखे हैं तो आप उस मॉड्यूल का नाम देंगे एडिशन, ठीक है, इस तरह का नाम आप देंगे मॉड्यूल का। इससे क्या होगा कि कोई भी इस नेम को देखेगा ना, समझ जाएगा एडिशन मॉड्यूल के अंदर ये कोड ही लिखा हुआ है, उसको चेक करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। तो ये होता है Software Engineering में coding. अब आने वाले वीडियो में हम आपको इसी तरीके से टेस्टिंग के बारे में बताएंगे। अगर ये वाला वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए।